Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे एक्सरसाइज 8.1 से क्वेश्चन नंबर 11। ये फिगर आपके सामने बनी हुई है, सेम टू सेम इसी तरह की फिगर बुक के अंदर है। क्वेश्चन रीड करता हूँ। In triangle A B C and D E F, triangle A B C और डी ई एफ के अंदर ए बी डी ई के बराबर है, यानी ये जो ए बी साइड है ये डी ई के बराबर है। इसके एक जैसा निशान लगा रहा हूँ मैं। A B parallel to D E, और ये आपस में पैरेलल भी है, बराबर भी हैं और पैरेलल भी है। दूसरी चीज़ दे रखी है B C is equal to E F, ये जो बी सी है ये इस ई एफ के बराबर है, लेंथ में बराबर है, और B C parallel to E F, और ये आपस में पैरेलल भी है, दिख रहा होगा आपको पैरेलल है बिल्कुल। Vertices A B C are joint to vertices D E F respectively. अब इन दोनों ट्राइंगल्स की जो वर्टिसेस है ना, ए डी से जोड़ दिया, बी ई से जोड़ दिया और सी एफ से जोड़ दिया, जोड़ दिया, डॉटेड लाइंस जो है इनको जोड़ दिया। सी फिगर, फिगर में आपने देख ही लिया। शो दैट, शो करनी है आपको इसके अंदर छह चीजें। सबसे पहली चीज पे ध्यान देते हैं, quadrilateral A B E D is a parallelogram. A B E D, ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसको आपको शो करना है कि ये पैरेललोग्राम ही है। चलिए फर्स्ट से शुरू करते हैं। सॉल्यूशन में ए बी ई डी को पैरेललोग्राम दिखाने के लिए हमारे पास जो गिवन है ना, यही काफ़ी है। फर्स्ट गिवन देखेंगे आप कि ए बी डी ई के पैरेलल है और बराबर भी है। बस अगर कोई एक पेयर किसी क्वाड्रिलेटरल का एक पेयर लेंथ में बराबर हो और वो पैरेलल भी हो तो फिर वो क्वाड्रिलेटरल जो है पैरेललोग्राम ही बन जाता है। तो since A B is equal to D E and A B parallel to D E, therefore A B E D is a parallelogram. ये पैरेललोग्राम का शॉर्ट फॉर्म होता है, पैरेललोग्राम। बस हो गया खत्म, इतना ही है इसके अंदर ये, क्योंकि जो ये साइड्स हैं अपोजिट साइड्स और इक्वल हैं अपोजिट्स, रीजन भी लिख दीजिए इसमें आप, क्योंकि opposite sides are equal and parallel, ये पैरेलल का निशान है। अपोजिट साइड्स इक्वल हैं और पैरेलल हैं तो वो क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम हो जाता है। सेकंड चीज, सेकंड में दिखाना है quadrilateral B E F C is a parallelogram. B F C देखिए फिगर में, बी ई एफ और सी, ये क्वाड्रिलेटरल है, इसको पैरेललोग्राम शो करना है। अब ये काम भी जो है ना आपका गिवन से हो जाएगा, जो दो चीज़ें गिवन है ना उसमें से दूसरे वाले से। बी सी ई एफ के बराबर दे रखा है, B C is equal to E F और B C parallel to E F, और ये जो बी सी है ये ई एफ के पैरेलल भी है। बस सेम टू सेम जो डुप्लीकेट फर्स्ट में हुआ सेम वही होगा इसमें भी। अब क्योंकि जो बी सी है वो ई एफ के बराबर है and B C also parallel to E F, ये पैरेलल भी है, तो देयरफॉर ये वाली चीज B E F C, B E F C is a parallelogram. Reason में चाहे तो लिख भी सकते हैं, सेम टू सेम यही रीजन है इसका भी कि opposite sides are equal and parallel, इसलिए जो है ये पैरेललोग्राम है। चलिए थर्ड पे ध्यान देते हैं। थर्ड में हमसे कहा है कि ए डी शो करिए, ए डी सी एफ के पैरेलल है, ए डी जो है वो सी एफ के पैरेलल है, ये शो कीजिए, और ए डी सी एफ के बराबर है, ये भी शो कीजिए। अब ये जो चीज़ है ना, थर्ड वाला जो रिजल्ट है हमारे इन दोनों से निकलेगा, जो हमारे वन में और टू में है ना, इनसे निकलेगा। तो पहले हम फ्रॉम वन देखते हैं क्या मिल रहा है हमको। फ्रॉम वन में क्या है कि A B E D is a parallelogram. जब A B E D is a parallelogram, A B E D एक पैरेललोग्राम है। अब ये पैरेललोग्राम है, then तो ए डी और बी ई ये आपस में बराबर होंगे, A D is equal to B E, ये आपस में बराबर होंगे, और ए डी और बी ई ये आपस में पैरेलल भी होंगे। देखिए मैं जानबूझ के ए डी और बी ई को ले रहा हूं ताकि इसमें मेरा ए डी आ जाए। ए डी और बी ई आपस में इक्वल होंगे और पैरेलल होंगे, ये रिजल्ट मैंने नंबर वन से निकाला है। अब इसी तरह से नंबर टू से निकालूंगा मैं। फ्रॉम टू, फ्रॉम टू में बी ई एफ सी जो है हमने प्रूफ कर दिया ऊपर कि ये एक पैरेललोग्राम है। Then अगर B E F C parallelogram है तो इसका बी ई इसके सी एफ के बराबर होगा, यानी बी ई बराबर होगा सी एफ के, और बी ई सी एफ के पैरेलल भी होगा, बी ई पैरेलल होगा सी एफ के। अब इन दो चीज़ों पे आप ध्यान दीजिए। यहां से आप देखेंगे कि ये जो बी ई है ना, बी ई ए डी के भी बराबर है और बी ई सी एफ के भी बराबर है। जब कोई दो चीज़ें किसी एक चीज़ के बराबर होती है तो वो आपस में भी बराबर होती हैं। ए डी और सी एफ दोनों के दोनों बी ई के बराबर आ रहे हैं, तो ए डी और सी एफ आपस में बराबर होंगे। अगर इसका कुछ नाम रख दें, मैं वन और टू रख देता हूँ।
तो फ्रॉम वन एंड टू हम लिख सकते हैं कि A D is equal to C F, A D is equal to C F. अब पैरेलल दिखाने के लिए पैरेलल वाली चीज पे देखें, ए डी बी ई के पैरेलल है, ये ए डी है, ये बी ई के पैरेलल है, और जो बी ई है वो सी एफ के पैरेलल है। तो पैरेलल लाइन की भी ये प्रॉपर्टी होती है कि अगर कोई दो लाइंस किसी सेम लाइन के पैरेलल हो ना, तो वो दोनों लाइंस भी आपस में पैरेलल होती हैं। फिगर में देखें ए डी बी ई के पैरेलल है और बी ई सी एफ के पैरेलल है, यानी ए डी और सी एफ ये दोनों के दोनों बी ई के पैरेलल है। तो ए डी और सी एफ जो है ना, सॉरी बी ई, हाँ ए डी और सी एफ ये भी आपस में पैरेलल होंगी। यहीं से देखिए ए डी सी एफ दोनों बी ई के पैरेलल है, तो बी ई बी ई को भूल जाइए, तो A D is parallel to C F and A D parallel to C F. ये हमने थर्ड रिजल्ट निकाल दिया। चलिए अब फोर्थ की बारी है। फोर्थ में कहा है कि quadrilateral A C F D is a parallelogram. Quadrilateral A C F D पे ध्यान दे पहले तो, ए सी एफ और डी, इसको दिखाना है कि ये एक पैरेललोग्राम है, तो ये तो इसी से निकलेगा। ये जो थर्ड में रिजल्ट आया है कि ए डी सी एफ के पैरेलल भी है और ए डी सी एफ के बराबर भी है, ए डी सी एफ के बराबर और ए डी सी एफ के पैरेलल, ये हमने थर्ड में निकाला है ना। और ऐसा कब होता है? जब वो पैरेललोग्राम होता है। तो फोर्थ जो रिजल्ट है वो डायरेक्ट थर्ड से आएगा। तो फ्रॉम थ्री, थर्ड में हमने ये निकाला है कि A D is equal to C F and A D is parallel to C F. तो ये क्या है? अपोजिट साइड्स हैं, बराबर हैं और पैरेलल हैं। तो therefore A B C, A C F D is a parallelogram, क्योंकि ये दोनों साइडें अपोजिट हैं। किसी क्वाड्रिलेटरल की ये अपोजिट साइड्स है जो कि आपस में बराबर भी हैं और पैरेलल भी है। तो जब ऐसा होता है तो वो क्वाड्रिलेटरल पैरेललोग्राम होता है। तो थर्ड से हमें फोर्थ रिजल्ट मिल गया। चलिए अब फिफ्थ निकालते हैं। फिफ्थ में कहता है कि A C is equal to D F, कि ए सी, ये वाला ए सी और डी एफ ये आपस में बराबर हैं। अब ये हमें फोर्थ से मिल जाएगा। जब फोर्थ में ये प्रूफ कर दिया कि ए सी डी एफ एक पैरेललोग्राम है और यहाँ ए सी और डी एफ इस पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स है, तो वो तो बराबर होंगी ही। तो फिफ्थ रिजल्ट निकालने के लिए हम लिखेंगे फ्रॉम फोर, फोर में देखिए A C F D is a parallelogram, A C F D एक पैरेललोग्राम है and A C and D F are opposite sides.
ये अपोजिट साइड्स हैं, तो therefore A C is equal to D F, तो ए सी डी एफ के बराबर होगी। ये हमें फिफ्थ में निकाल दिया। अब सिक्स्थ पे ध्यान दें आप, सिक्स्थ में ट्राइंगल ए बी सी को कॉन्ग्रुएंस दिखाना है ट्राइंगल डी ई एफ के। ए बी सी तो आपके सामने है, ये डी ई एफ भी आपके सामने है, ये आपको कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करने हैं। तो कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करने के लिए दो चीज़ें तो आपको गिवन में ही दे रखी है कि ए बी डी ई के बराबर है, बी सी ई एफ के बराबर है, और जो तीसरी है यानी कि ये साइड ए सी और डी एफ, ये आप यहाँ देख लें, ये फिफ्थ में देख लें, ये रहा। तो इसको कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कर देते हैं हम सिक्स पार्ट में। तो सिक्स को प्रूफ करने के लिए ट्रायंगल दोनों ले लेते हैं, in triangle A B C and triangle D E F. अब इनके अंदर क्या क्या चीज़ें गिवन है, ए बी डी ई के बराबर है, इसका A B is equal to इसके डी ई के बराबर, इसका बी सी इसके ई एफ के बराबर, और ये A C third side A C is equal to D F, ये हमने फिफ्थ में निकाला है, A C is equal to D F. अब इनके रिजल्ट, ओ सॉरी रीजन लिखना जरूरी है, तो इन दोनों का रीजन तो है गिवन, ये हमें गिवन में दे रखे हैं, और जो ए सी डी एफ है ये हमने लिया है फिफ्थ से, तो ब्रैकेट में लिख दे फ्रॉम फाइव। तो ये साइड हुआ, ये साइड हुआ, ये साइड हुआ, साइड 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 से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंस हो गए। Therefore triangle A B C is congruence to triangle D E F. ये था सिक्स पार्ट, ये भी खत्म। तो ये जो क्वेश्चन है ना, इसके जो सारे पार्ट्स है ना, एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है, यानी फर्स्ट सेकंड, सेकंड से थर्ड रिलेशन है, थर्ड से आपको फोर्थ मिलेगा, फोर्थ से आप फिफ्थ निकालेंगे, फिफ्थ से आप फिर फिफ्थ का यूज करके आप सिक्स्थ निकालेंगे। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, तो I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।